हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। Welcome back to my channel Biology Booster. Today we are going to discuss about S block elements. चलिए तो पढ़ते हैं S block elements. S block elements में हम पढ़ेंगे आज ग्रुप वन, क्योंकि ग्रुप वन में इतना सब कुछ है तो मैंने एक वीडियो में सिर्फ ग्रुप वन का ही कंटेंट तैयार किया था। ग्रुप वन की आज हम डिस्कस करेंगे, ग्रुप टू हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो s block elements है और जो ग्रुप वन के एलिमेंट्स है उनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है। एन एस वन क्या होता है, एन एस वन। ठीक है, अब आगे देखते हैं। Elements in which last electron enters into S subshell are called S block elements. वो एलिमेंट्स जिनका लास्ट इलेक्ट्रॉन जिनका लास्ट इलेक्ट्रॉन एस सबशेल में एंटर करता है या प्रेजेंट होता है उसे क्या बोलते हैं हम, s block elements बोलते हैं। Elements of group one and group two are S block elements. Elements group one के और ग्रुप टू के एलिमेंट्स को s block elements बोला जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, All are stable except radium and francium, these are radioactive elements. Radium हो गया ग्रुप सेकंड का और फ्रेंशियम हो गया हमारा ग्रुप वन का। तो देखिए ऑल आर स्टेबल, सभी स्टेबल है एक्सेप्ट किसे छोड़ के, मतलब सभी जितनी भी alkali metals है या फिर s block के एलिमेंट्स हैं वो सभी स्टेबल है, किसे छोड़ के, रुबिडियम और फ्रेंशियम को, क्योंकि ये नोबल गैसेज हैं। क्या है ये, नोबल, सॉरी ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स है। क्या है ये, रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स। अब थोड़ा ये टेबल समझ लीजिए, chemical elements in S blocks. देखिए ये ग्रुप वन है, ये ग्रुप टू है। ग्रुप टू की स्टडी हम बाद में करेंगे, आज हम सिर्फ ग्रुप वन की स्टडी करेंगे अपनी इस क्लास में। देखिए सबसे पहले ग्रुप वन में होता है हाइड्रोजन, जिसका एटॉमिक नंबर क्या होता है, वन है। लिथियम, इसका क्या होता है, थ्री। फिर है सोडियम, सोडियम का इलेवन, पोटेशियम का नाइनटीन, रूबिडियम का थर्टी सेवन, सीजियम का फिफ्टी फाइव एंड फ्रेंशियम का, जो कि एक रेडियो एक्टिव एलिमेंट है, उसका एट्टी सेवन। तो देखिए फ्रेंड, जो ये हाइड्रोजन है ये आ, रखा तो ग्रुप वन में गया है, लेकिन ये जो इसका बिहेवियर है ये मेटल्स की तरह बिहेव नहीं करता है। जो इसका बिहेवियर है वो नॉन मेटल्स की तरह करता है। तो हाइड्रोजन की स्टडी हम ग्रुप वन में नहीं करेंगे, इसकी स्टडी हम आगे नॉन मेटल्स में करेंगे, ये क्योंकि हाइड्रोजन का जो है अभी इस पे डिस्प्यूट चल रहा है कि ये मेटल्स है नॉन मेटल्स है, लेकिन अपने एटॉमिक नंबर की वजह से ये सबसे पहले फर्स्ट ग्रुप में रखा गया है, क्योंकि सबसे लाइट गैस है, लाइटर गैस है, इसलिए इसे अपने एटॉमिक नंबर की वजह से ये ग्रुप वन में रखा गया है।
अब देखिए, अब हम स्टडी करेंगे हम। अब आपको अगर इसमें याद करना है कि जो s block elements है, जो ग्रुप वन के जो एलिमेंट्स है, उन्हें हम क्या ट्रिक से याद रख सकते हैं, तो ये एक ट्रिक है, इस ट्रिक से आप याद कर सकते हैं। हेलीना की रब से फरियाद, बहुत कॉमन ट्रिक है, हेलीना की रब से फरियाद। हेलीना में हाइड्रोजन, ली लिथियम, एन ए ना में सोडियम हो गया, ये की का में पोटेशियम हो गया, रब से रुबेडियम हो गया, से हो गया सी एस यानी सीजियम, और फरियाद का फ्रेंशियम। तो इस तरह से आप ग्रुप वन के एलिमेंट्स को इजीली याद रख सकते हैं। हेलिना ने हेलिना की रब से फरियाद, ठीक है। अब देखिए, मैं एक दो आपको इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन करके दिखा देती हूँ। जैसे हम लिथियम ले लेते हैं, लिथियम का आएंगे ये सभी एस, उसमें s block elements है, तो लास्ट जो इनका इलेक्ट्रॉन है वो एस में ही आएगा। तो देखिए हाइड्रोजन का हम छोड़ेंगे, हम लेंगे लिथियम का। लिथियम की स्टडी कर रहे हैं हम अभी। तो लिथियम का एटॉमिक नंबर थ्री है, तो इसका electron configuration one S two S S P D F, ये चार वो होती हैं सब shell, configuration one S two, फिर आगे क्या आएगा टू एस, अब ये एक इलेक्ट्रॉन है तो वन आएगा, ठीक है। तो कितने इलेक्ट्रॉन हो गए टोटल, आपको पूरा पता तो है ना हम कैसे वो करते हैं। देखिए सबसे पहले क्या होता है वन एस टू, फिर उसके बाद टू एस टू, फिर उसके बाद two P six, three S two, three P six, four S two, four P six, नहीं यहाँ पे थ्री डी आ जाएगा। ये एक टेबल है, मैं वो आपको बाद में बता दूंगी, फिलहाल अभी आप इतना याद रखिए कि ऐसे ही वो होता है, थ्री डी टेन। अब आगे पढ़ते हैं। Elements of group one is called alkali metals. जो एलिमेंट है ग्रुप वन के उन्हें alkali metals बोलते हैं। अब alkali metals क्यों बोलते हैं, तो देखिए they react with water to form strong, ये water के साथ रिएक्ट करके स्ट्रॉन्ग बेसिस बनाते हैं। So they are called alkali, मतलब इनकी नेचर क्या हो जाती है, बेस हो जाती है। एल्कली, एल्केलाइन क्षारीय है, तो उस, उसके अकॉर्डिंग, उस टर्म के अकॉर्डिंग हम इन्हें क्या बोलते हैं, alkali metals. Except lithium, all metals of group one form strong basis. सिर्फ लिथियम को छोड़ के, लिथियम एक ऐसा एलिमेंट है जो स्ट्रॉन्ग बेसिस नहीं बनाता है, बाकी जितनी भी मेटल्स है, बाकी जितने भी एलिमेंट्स है वो सब स्ट्रॉन्ग बेसिस प्रोड्यूस करते हैं या बनाते हैं। देखिए लिथियम को जब हम हाइड्रोजन से रिएक्ट कराएंगे तो एल आई ओ एच बनेगा, जो कि एक वीक बेस है। एन ए ओ एच स्ट्रॉन्ग है, के ओ एच भी स्ट्रॉन्ग है, आर बी ओ एच भी स्ट्रॉन्ग है, सी एस ओ। तो यहाँ पे एक आप यह मार्क कर लीजिए कि जो एल आई ओ एच है ये वीक बेस बनाता है, बाकी सब क्या बनाते हैं, स्ट्रॉन्ग बेस बनाते हैं। अब आप देखिए All alkali metals have one valence electron N S one outer electronic configuration. वो मैंने आपको बता ही दिया है कि अगर हम लिथियम का देखें तो वो टू एस वन होगा, तो उसका सोडियम का देखें थ्री एस वन, रूबिडियम का फोर एस वन, सीजियम का फाइव एस वन और फ्रेंशियम का six S one. Sorry, lithium का टू एस वन, सोडियम का थ्री एस वन, पोटेशियम का फोर एस वन, रूबिडियम का फाइव एस वन और सी एस का सिक्स एस वन होगा। मतलब जो इनकी, उनका जो लास्ट इलेक्ट्रॉन होगा वो इस वाली शेल में होगा। नंबर क्या होंगे, नंबर क्या होंगे शेल के, टू थ्री फोर फाइव सिक्स। और सब शेल का, सब शेल का नंबर क्या होगा, एस। क्या होगा, एस। तो इनका क्या होता है इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन में एक ही इलेक्ट्रॉन बाहर रहता है, तो इनका क्या हो गया, वन एस वन। आगे देखिए, alkali metals are soft except lithium, moving down the group softness increase. जो एल्कली एल्कली मेटल्स होती है वो बहुत सॉफ्ट होती है, लेकिन किसे छोड़ के, लिथियम का। अब आप देखिए लिथियम का, जो लिथियम का बिहेवियर है वो सबसे अलग है। पहले तो वो वीक बेस बना रहा था, दूसरा क्या है वो थोड़ा हार्ड है क्योंकि वो सबसे पहला, अ, मतलब देखा जाए तो हाइड्रोजन के बाद वो पहला, अ, पहली मेटल है। अ, हाइड्रोजन का तो कुछ पता नहीं है, मेटल है नॉन मेटल है, लेकिन लिथियम मेटल है जो कि सबसे पहले है और ये सॉफ्ट नहीं होती, ये हार्ड होती है। जैसे जैसे हम ग्रुप में नीचे जाएंगे, जैसे जैसे हम ग्रुप में नीचे जाएंगे वैसे वैसे जो इनकी सॉफ्टनेस है वो इंक्रीज हो जाएगी। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो लिथियम है वो सॉफ्ट मेटल नहीं है, वो हार्ड मेटल है। अब आगे देखिए, number of shells increase then size, atomic volume, atomic radii. देखिए जैसे जैसे नंबर ऑफ शेल बढ़ती रहेगी, यानी नंबर ऑफ शेल क्या हो गई, देखिए टू थ्री फोर फाइव सिक्स, ये, ये क्या हो गई, नंबर ऑफ शेल हो गई है। जैसे जैसे नंबर ऑफ शेल बढ़ेगी वैसे वैसे क्या होगा, एलिमेंट का एटॉमिक साइज बढ़ेगा, एटॉमिक वॉल्यूम बढ़ेगा, एटॉमिक रेडियाई बढ़ेगी। ये आगे डिस्कस करेंगे हम आगे। और अब देखिए जो पीरियड है left to right, left to right क्या होता है, एटॉमिक रेडियाई डिक्रीज होती है। ठीक है, लाइन आप याद रख लीजिए कि left to right atomic radii will decrease. अब आगे देखिए, the atomic radii of alkali metals are largest in their respectively periods. देखिए जो एटॉमिक रेडियाई है alkali metals की वो लार्जेस्ट होती है इन देयर रेस्पेक्टिवली पीरियड्स, मतलब पीरियड्स में। देखिए जैसे बता रहे हैं कि left to right, left to right क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है। अब सबसे पहला अगर ग्रुप देखें हम, सबसे पहला अगर हम ग्रुप देखें तो हमारा s block का है, तो जैसे लिथियम हो गया, ये अपने पीरियड का क्या हुआ पहला, फिर उसके बाद क्या हो गया सोडियम हो गया, ये अपने पीरियड का पहला एलिमेंट हुआ, उसके बाद पोटेशियम हो गया, पोटेशियम अपने, तो इन सब का क्या है, इन सब की रेडियाई कंपैरेटिवली ज़्यादा होगी। ठीक है, अब देखिए the atomic radii increase on moving down the group from top to down. जैसे जैसे हम नीचे ग्रुप में जाएंगे, टॉप से बॉटम में जाएंगे, तो वैसे वैसे क्या होगा, वैसे वैसे क्या होगा, एटॉमिक रेडियाई क्या होगी, इंक्रीज होगी। एटॉमिक रेडियाई, क्योंकि एटॉमिक साइज बढ़ जाएगा, नंबर ऑफ शेल बढ़ जाएंगे। जब नंबर ऑफ शेल बढ़ जाएंगे, साइज बढ़ जाएगा, तो क्या होगा, एटॉमिक रेडियाई भी बढ़ जाएगी। अब देखते हैं आयोनिक मोबिलिटी क्या होती है। आयोनिक मोबिलिटी को हम क्या बोलते हैं, आयंस मूवमेंट in water, यानी आयंस की मूवमेंट water में। एटॉमिक साइज और atomic radii moving down the group will increase. Atomic size और एटॉमिक रेडियाई क्या होते हैं, इंक्रीज होते हैं जैसे जैसे हम ग्रुप में नीचे जा रहे होते हैं। ये देखिए लिथियम, लिथियम की क्या है, कम है, उसके बाद सोडियम की ज़्यादा, उसके बाद पोटेशियम की ज़्यादा, उसके बाद रुबिडियम की ज़्यादा, उसके बाद सीजियम की ज़्यादा है। ये क्या है, ये एटॉमिक रेडियाई है। अब देखिए आयोनिक रेडियस, आयोनिक रेडियस क्या होती है, ये तो एटम हो गया नॉर्मल, लेकिन जब इनके ऊपर चार्ज आ गया तो ये क्या बन गया, आयंस बन गया। तो ये इनकी, अगर हम इनकी आयोनिक रेडियाई देखें तो इनका भी सेम वही है, क्योंकि चार्ज सेम है, चार्ज सेम है इनके ऊपर, तो इनका ट्रेंड भी बिल्कुल वैसा ही होगा जैसे कि एटॉमिक रेडियाई का है। अब देखिए हाइड्रेटेड रेडियाई, ये क्या होता है, हाइड्रेटेड रेडियाई तो दोस्तों ये होता है हाइड्रेशन। हाइड्रेशन क्या होता है, कोई भी एलिमेंट जब water से, water से रिएक्ट करता है तो उसकी water से रिएक्ट करने की जो एक पावर होती है, या मतलब एक कैपेसिटी लगा लीजिए, या वो कितनी उससे वो कर रहा है, तो वो उसे बोलते हैं हाइड्रेशन। तो देखिए जो हाइड्रेशन है ये किस पे डिपेंड करती है, पहला तो ये चार्ज पे डिपेंड करती है, यानी प्रोपोर्शनल किसके होती है, ये चार्ज के प्रोपोर्शनल होती है। दूसरा क्या होता है, ये प्रोपोर्शनल होती है साइज के, यानी अगर किसी एलिमेंट का साइज बड़ा होगा तो उसका हाइड्रेशन कम होगा, किसी एलिमेंट का साइज छोटा होगा तो उसका हाइड्रेशन ज़्यादा होगा। तो देखिए लिथियम का साइज कंपैरेटिवली छोटा है, लिथियम का साइज कंपैरेटिवली छोटा है तो उसका हाइड्रेशन क्या होगा, बाकी एलिमेंट से ज़्यादा होगा। सोडियम का फिर थोड़ा और ज़्यादा, और फिर पोटेशियम का कम, फिर रुबिडियम का कम और सीजियम का सबसे कम हाइड्रेशन होगा, यानी हाइड्रेटेड रेडियाई। इसे हम क्या बोल सकते हैं, हाइ-, जिसका हाइड्रेशन ज़्यादा हुआ उसकी हाइड्रेटेड रेडियाई भी ज़्यादा हुई, क्योंकि ये किसके इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है, साइज के। साइज छोटा होगा तो हाइड्रेशन ज़्यादा होगा, साइज बड़ा होगा तो हाइड्रेशन कम होगा। अभी हमने हाइड्रेट, हाइड्रेटेड रेडियाई और हाइड्रेशन के बारे में बात की। अब हम करते हैं आयोनिक मोबिलिटी। वही अभी मैंने आपको बताया कि जो आयंस की मूवमेंट होती है water में उसे हम क्या बोलते हैं, आयोनिक मोबिलिटी बोलते हैं। अब देखिए ये किसके प्रोपोर्शनल होती है, ये, ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होती है हाइड्रेटेड रेडियस के, यानी अगर जिसकी हाइड्रेट, हाइड्रेटेड रेडियस कम होगी, जिसकी हाइड्रेशन कम होगा या हाइड्रेटेड रेडियस कम होगा, उसका आयोनिक मोबिलिटी ज़्यादा होगा। तो यहाँ पे देखिए ये ट्रेंड बिल्कुल चेंज हो जाएगा, यानी लिथियम की हाइड्रेशन ज़्यादा था, लिथियम की हाइड्रेटेड रेडियाई ज़्यादा थी, लेकिन आयोनिक मोबिल-, मोबिलिटी इसकी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। ठीक है, यानी इसका जो पानी में मूवमेंट है इसके आयंस का वो कम होगा कंपैरेटिवली सीजियम के। तो यानी जब ग्रुप में हम ऊपर से टॉप से नीचे जाएंगे तो आयोनिक मोबिलिटी क्या होगी, बढ़ जाएगी और हाइड्रेशन क्या होगा, कम हो जाएगा। अब देखिए ioni-, ionization energy. The first ioni-, ionization energies of alkali metals are very low as compared with the other elements of the same period. Of the same period. जैसे सेम पीरियड में कौन-कौन से हो गए हमारे, मान लिया सोडियम हो गया, उसके बाद बेरिलियम हो गया, तो उसमें क्या होगा, ये जो आयोनाइजेशन एनर्जी है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है जेड इफेक्ट के, यानी जिसके न्यूक्लियस के पास इलेक्ट्रॉन होगा वो क्या होगा, आयोनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा होगी। देखिए अब इसका क्या है, और ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है किसके, साइज़ के, ठीक है। तो अगर हम देखें लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, इन सब का जो जैसे हम ग्रुप में नीचे जाते हैं एटॉमिक साइज बढ़ता है, ठीक है, एटॉमिक साइज बढ़ जाता है, लेकिन ये किसके है, डायरेक्ट इन इन्वर्स प्रोपोर्शनली है साइज के, यानी अगर आयोनाइजेशन एनर्जी को हम देखें तो वो लिथियम की ज़्यादा होगी क्योंकि उसका एटॉमिक साइज कम है। अब आयोनाइजेशन एनर्जी क्या होती है, force of attraction. Force of attraction किसका ज़्यादा होगा, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन किसका ज़्यादा होगा, जो कि जिसके जिस सब मतलब जो न्यूक्लियस के पास वाली शेल में हुआ, जैसे लिथियम का हुआ, लिथियम किस सब शेल में है, एस में है, लिथियम किसमें है, एस में है, तो लिथियम का फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हुआ कंपैरेटिवली सीजियम के। सीजियम में हमने क्या किया, वो दूर वाली उसमें चला जाएगा, शेल में चला जाएगा उसका इलेक्ट्रॉन, तो वो थोड़ा दूर चला जाएगा, लेकिन लिथियम का क्या है, बिल्कुल न्यूक्लियस के पास है, तो जिसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा उसका आयोनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा। तो आयोनाइजेशन एनर्जी जो प्रपोर्शनल है वो जेड इफेक्ट के प्रोपोर्शनली है, यानी मतलब जिसका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज़्यादा हुआ और इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है साइज़ के। लिथियम का साइज़ कम है तो लिथियम के साइज, तो लिथियम की आयोनाइजेशन एनर्जी ज़्यादा होगी। अब बात करते हैं डेंसिटी। डेंसिटी क्या होता है, मास पर वॉल्यूम, मास पर volume. Alkali metals have low densities due to their large atomic size. जो alkali metals हैं उनकी लो डेंसिटीज होती है किसके, अपने एटॉमिक साइज की, क्योंकि एटॉमिक साइज उनका बड़ा होता है। Densities increase on going down the group from to top to bottom. जो उनकी डेंसिटीज है वो क्या होती है, इंक्रीज होती है टॉप से नीचे जाने पे, ठीक है, क्योंकि मास पर वॉल्यूम बढ़ जाता है, मास पर वॉल्यूम बढ़ जाता है। देखिए potassium is however lighter than sodium. देखिए ट्रेंड तो ये होना चाहिए, क्या होना चाहिए ट्रेंड, ट्रेंड होना चाहिए ये, लेकिन यहाँ पे एक एक्सेप्शन है। यहाँ पे क्या एक्सेप्शन है, जब इसका, जब हम मास और वॉल्यूम निकालेंगे किसका, सोडियम का और पोटेशियम का, तो तब क्या आएगा, तब ट्रेंड ये बनेगा। क्या बनेगा तब ट्रेंड, के एन ए आर बी, क्योंकि तब एन ए का ज़्यादा, एन ए इज मतलब एन ए क्या है, हार्ड है, किसके कंपैरिजन में, पोटेशियम के।
पोटेशियम लाइटर है। तो जो अब आइए आगे कुछ और चीज़ें पढ़ते हैं हम s block elements के बारे में। देखिए सबसे पहला है हाइड्रेशन, हाइड्रेशन एंथैल्पी, वो मैंने आपको बताया ही था अभी। Hydration enthalpy decrease with increase ionic sizes. देखिए जैसे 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 हम टॉप से नीचे जाएंगे, टॉप से हम नीचे जाएंगे, ठीक है, टॉप से हम नीचे जाएंगे तो क्या होगा, साइज बढ़ेगा। क्या होगा, साइज बढ़ेगा। और जब साइज बढ़ेगा, जब साइज बढ़ेगा तो हाइड्रेशन क्या होगा, कम होगा। तो यही लिखा है कि hydration enthalpy is decrease with increase in ionic size, मतलब इंक्रीज किसके, आयोनिक साइज के बढ़ने पे क्या होती है, हाइड्रेशन, हाइड्रेशन एंथैल्पीज डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। अब देखिए lithium has maximum degree, lithium का क्या है, लिथियम के पास सबसे ज़्यादा हाइड्रेशन की करने की पावर है, क्योंकि उसका क्या है, आयोनिक साइज भी कम है और उसका हाई, उसका एटॉमिक साइज भी कम है। देखिए left to right atomic radii will decrease with the respect of periods. We can say lithium is more, more other group, sodium is more other group, क्योंकि ये सब अपने पहले क्या है, ये पहले पीरियड, दूसरा पीरियड, तीसरा पीरियड, ये क्या है, पीरियड के पहले पहले मेंबर है। तो क्या होता है पीरियड में क्या होता है, left to right, left to right क्या होगा, डिक्रीज होगी एटॉमिक रेडियाई। तो अगर हम सिर्फ एक पर्टिकुलर ग्रुप में देखें तो तब क्या ट्रेंड होगा, लिथियम की सबसे कम, क्योंकि एटॉमिक रेडियाई किस पे डिपेंड करती है, एटॉमिक साइज पे। तो जैसे जैसे हम ग्रुप में नीचे जाएंगे साइज बढ़ता रहेगा और एटॉमिक रेडियाई भी बढ़ती रहेगी। अब कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज देख लीजिए। Alkali metals are silvery while soft and light metals. Alkali metals क्या होती है, सिल्वरी वाइट होती है, सॉफ्ट होती है, लाइट मेटल्स होती है। Alkali metals have low density. Alkali metals की क्या होती है, लो डेंसिटी होती है, which increase down, down from lithium to caesium. लेकिन क्या होती है जो कि इंक्रीज हो जाती है लिथियम से सीजियम जाने पर। However potassium is lighter than sodium exception, यह भी मैंने आपको बताया था, बिल्कुल वही चीज़ लिखी है। अब पढ़ते हैं इनके मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट के बारे में। Melting and boiling point are low due to weak metallic bond. जो ये alkali metals है इनके बीच क्या होता है, वीक मेटेलिक, मेटेलिक बॉन्ड होता है, जिसके कारण इनका me-, me-, melting and boil-, boiling point क्या होता है, लो होता है। देखिए क्या क्या होता है इनका जो ट्रेंड है, लिथियम का उस लिथियम का सबसे ज़्यादा, सोडियम का फिर थोड़ा कम, पोटेशियम का और कम, फिर रुबिडियम का और कम और सीजियम का सबसे कम होगा। यानी अगर इनका मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट कम है तो क्या हुआ, इनका जो मेटेलिक बॉन्ड है वो भी कम है। इनके कलर्स पढ़ते हैं हम। जब हम इन्हें जलाते हैं तो ये कौन सा कलर देती है, जब हम लिथियम को जलाते हैं तो ये क्रिम्सन रेड देती है, सोडियम को जलाते हैं तो ये गोल्डन येलो देती है, पोटेशियम को जलाते हैं तो ये वॉयलेट या फिर पेल वॉयलेट हम बोल सकते हैं, रुबिडियम को हम जब जलाते हैं तो रेड वॉयलेट देता है हमें, और सीजियम को जलाते हैं तो हमें स्काई ब्लू मिलता है। अब पढ़ते हैं इनकी केम-, अब पढ़ते हैं इनकी chemical properties. Reactivity with air, when reaction with air, जब ये एयर के साथ, एयर के साथ रिएक्ट करती है और उस एयर में क्या प्रेजेंट होना चाहिए, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन।
All forms their normal oxide, तब ये क्या फॉर्म करती है, नॉर्मल ऑक्साइड बना लेती है अपने। जैसे lithium forms oxide L I O two, N A forms, lithium क्या बनाता है ऑक्साइड, सोडियम क्या बनाता है पैराऑक्साइड, और जो बचे हुए हैं पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम, ये क्या बनाते हैं सुपर ऑक्साइड। ये क्या बनाते हैं सुपर ऑक्साइड। बस आपको ये चीज़ें याद रखनी है कि लिथियम क्या बना रहा है नॉर्मल ऑक्साइड, सोडियम क्या बना रहा है पैराऑक्साइड, और पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम क्या बना रहा है सुपर। आपको याद रखने वाली चीज़ें हैं, इसे आप याद रख लेना, ठीक है। ऑक्साइड, पैराऑक्साइड, सुपर ऑक्साइड। अब देखिए Alkali metals में सिर्फ जो लिथियम है वो ही सिर्फ नाइट्राइड बनाता है, बाकी जितने भी सोडियम हुए, पोटेशियम हुए, रुबिडियम हुए, सीजियम हुए, इनके नाइट्राइड पॉसिबल नहीं है। ये जितनी भी प्रॉपर्टीज़ है आपको अच्छे से पढ़नी होगी, अच्छे से याद करनी होगी, तभी आपको ये रह पाएगी, वरना क्या है और जितने भी ग्रुप है सबके साथ मिक्स हो जाएगी। तो आपको अच्छे से याद करनी है। जैसे ये हो गया कि सिर्फ जो लिथियम है वो नाइट्राइड बनाता है, सोडियम क्या है पैरोक्साइड बनाएगा, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम ये सुपर ऑक्साइड बनाएंगे, और लिथियम क्या बनाएगा नॉर्मल ऑक्साइड बनाएगा, ठीक है। अब पढ़ते हैं इनकी जो रिएक्टिविटी होती है वो टुवर्ड्स water, water के साथ कैसी होती है। All forms with hydroxide and H two gas. देखिए उसका क्या ट्रेंड होगा, सी एस ओ एच, जो ये हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग होगा वो सबसे ज़्यादा क्या होगा सी, मतलब सी एस ओ एच, फिर उसके बाद आर बी ओ एच, फिर के ओ एच, फिर एन ए ओ एच, फिर एल आई ओ एच। तो लिथियम मैंने आपसे बताया था ना, लिथियम ऑक्साइड जो है इनका क्या है, लिथियम हाइड्रोक्साइड क्या है इनका वीक है, बाकी और जो ये बेस बनाते हैं वो सब स्ट्रॉन्ग बनाते हैं। अब देखिए एक्सेप्शन क्या है, जो इनके कार्बोनेट और सल्फेट है, carbonate and sulphate salt of sodium, potassium, rubidium and C S only are not decomposed on heating due to large size and weak polarising power. जो इनके जितने भी इन एलिमेंट्स के कार्बोनेट और सल्फेट सॉल्ट हैं, किस किस के, सोडियम के, पोटेशियम के, रुबिडियम के और सीजियम के, ये डिकम्पोज नहीं होते हैं हीटिंग पे, क्योंकि इनका जो लार्ज साइज है और इनका वीक पोलराइजिंग पावर की वजह से ये क्या होता है, डिकम्पोज नहीं हो पाते हैं गर्म करने के बाद भी। अब देखिए आगे, sodium is obtained on large scale of Downs process. जो सोडियम है वो हम कैसे प्राप्त करते हैं, डाउन्स प्रोसेस से। किससे करते हैं, डाउन्स प्रोसेस से। ये सारी चीज़ें याद करने वाली है, इनमें कोई कुछ खास ऐसा वो नहीं है कि आपको हम कुछ अलग से बता देंगे, बस आप ये याद रखिए कि जो सोडियम है वो किससे मिलता है हमें, डाउन्स प्रोसेस से। Alkali metal dissolve in liquid ammonia without evolution of hydrogen. जो Alkali metals है वो बहुत जल्दी डिसॉल्व हो जाती है किसमें, अमोनिया में।
Without evolution of hydrogen, बिना हाइड्रोजन को बाहर निकाले क्या हो जाती है, ये अमोनिया गैस बहुत जल्द अमोनिया में डिसॉल्व हो जाती है। और जब हम इन्हें गर्म करते हैं, जब हम इसमें इन्हें गर्म करेंगे तो क्या होगा, जो कलर होगा ऑन हीटिंग, मतलब पहले तो डिसॉल्व हो जाएंगी और फिर जब हम गर्म करेंगे तो ये क्या करती है, कलर चेंज टू ब्रॉन्ज, यानी ब्रॉन्ज कलर में चेंज हो जाएगी। Lithium has most negative electron not but react, मतलब इलेक्ट्रॉन नॉट का मतलब हो गया इनका इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल, मतलब मोस्ट नेगेटिव है, लेकिन रिएक्ट लेस, लेस रिएक्ट करता है। जबकि सोडियम का क्या है, नेगेटिव, जो ये सोडियम का है इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल ये कम है, लेकिन ये फिर भी मतलब उसके कंपैरिजन में ये क्या करता है, विगरसली रिएक्ट करता है। तो यहाँ पे एक एक्सेप्शन हो गया, जो कि लिथियम का जब मोस्ट नेगेटिव इलेक्ट्रॉन पोटेंशियल है तो लिथियम को विगरसली करना चाहिए था, तेज़ी से करना चाहिए था, लेकिन यहाँ पे क्या है, सोडियम का नेगेटिव होने, कम, कम होने के बाद भी, लिथियम के कंपेरिजन में कम होने के बाद भी सोडियम तेज़ी से करता है। तो ये एक एक्सेप्शन है, इसे आप याद रखिएगा। Alkali metals react vigorously with halogens to form ionic halide. जो alkali metals है तेज़ी से हैलोजन के साथ रिएक्ट करती है और क्या फॉर्म करती है, हैलाइड को फॉर्म करती है। जैसे हैलाइड क्या हो गया, क्लोराइड हो गया आपका, फ्लोराइड हो गया। आप एक दो बार वीडियो देखेंगे तो मुझे, मैं पूरी श्योर हूँ को श्योर हूँ कि आपको चीज़ें समझ आ जाएगी। तो थोड़ा सा चीज़ें समझने में थोड़ा सा वो लगता है, लेकिन आप एक एक पॉइंट को लिखेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे तो आप, आप इनसे नोट से भी तैयार कर सकते हैं अपने, बहुत अच्छा कंटेंट है ये। दूसरा देखिए, क्योंकि इससे बाहर आपको कोई भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, मैंने सारी चीज़ें अपनी तरफ से कवर करने की कोशिश की है, सारी चीज़ें, सब सारे क्वेश्चंस आपको मिलेंगे इसी कंटेंट में से। Due to high polarization capability of lithium, halides are somewhat covalent. Due to high मतलब लिथियम की हाई पोलराइजेशन कैपेबिलिटी के कारण कुछ लिथियम, कुछ लिथियम हैलाइड्स क्या करते हैं, कोवेलेंट शो करते हैं, कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं। Alkali metals are strong reducing agent. Alkali metals क्या है, स्ट्रॉन्ग रिड्यूसिंग एजेंट भी होती हैं। Lithium is most, lithium is most and sodium is least powerful reducing agent. यानी लिथियम जो है वो सोडियम के कंपैरिजन में, लिथियम तो सबसे मोस्ट रिड्यूसिंग एजेंट हो गई और सोडियम क्या है, लीस्ट रिड्यूसिंग एजेंट हो गई। Alkali metals give deep blue. ये सारे पॉइंट्स आप लिख लिए, याद कर लीजिए, क्योंकि इनमें से क्वेश्चंस बनते हैं, बनते ही बनते हैं। Alkali metals give deep blue solution when dissolve in liquid ammonia. जब लिक्विड अमोनिया को एल्कली मेटल, जब लिक्विड अमोनिया में एल्कली मेटल को डुबोते हैं या डिसॉल्व करते हैं तो क्या होगा, वो कौन सा सॉल्यूशन बन जाएगा, वो डीप ब्लू देंगे। Oxide of alkali metals easily hydrolysed to form hydroxide. Oxide of alkali metals easily hydrolysed हो जाते हैं और क्या बनाते हैं, हाइड्रोक्साइड बनाते हैं। क्या बनाते हैं, hydroxide.
जो अभी आपने पढ़े थे पीछे। तो oxide and peroxide are colourless, इनके जो ऑक्साइड बनते हैं और परऑक्साइड बनते हैं, जैसे अभी सोडियम ने बनाया था और ये लिथियम ने बनाया था, ये क्या होता है, कलरलेस होते हैं। जबकि सुपर ऑक्साइड जो होते हैं, जो किस किसने बनाया था, पोटेशियम, रुबिडियम और सीजियम ने, वो क्या देते हैं, तो येलो ऑरेंज कलर और पैरामैग्नेटिक को शो करते हैं। अब आप हेलाइड्स का देखिए, ये हेलाइड्स भी बनाते हैं alkali metals. Alkali metal halides are high melting colourless crystallise solids. देखिए इनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट ट्रेंड क्या है, फ्लोराइड सबसे ज़्यादा, क्लोराइड फिर, फिर ब्रोमाइड और सबसे कम आयोडाइड। जो लिथियम है वो एना एनामोलस प्रॉपर्टीज़ भी दिखाता है, क्योंकि exceptionally small size high polarising power, मतलब स्मॉल साइज भी कम है और लेकिन फिर भी क्या शो कर रहा है, हाई पोलराइजेशन पावर। ठीक है, lithium shows diagonal relationship to magnesium. Lithium क्या है, मैग्नीशियम के साथ डायगोनल रिलेशनशिप शो करता है। देखिए जैसे कि ये आपका वो बन गया हेलिना की रफ, और ये क्या हो गया, बेटा मांगे कार स्कूटर। तो ये डायगोनल कैसे करेगा, ये ऐसे कैसे करेगा, ऐसे। तो लिथियम का क्या है, lithium shows diagonal relationship to manganese, to magnesium. अब कुछ इनके एग्जाम्पल्स पढ़ लेते हैं alkali metals के। देखिए सबसे पहले क्या है, ये क्या बनाते हैं, सोडियम कार्बोनेट बनाते हैं, जिसे हम वॉशिंग सोडा बोलते हैं, जो कि साल्वे प्रोसेस से प्रिपेयर होता है। अब ये देख लेते हैं, ये एग्जाम में आ जाता है, इसमें से पूछ लेते हैं कि भाई अगर ये रिएक्ट करा तो ये क्या मिला। तो देखिए प्रोसेस क्या होगा, process to make N A two C O three. सबसे पहले क्या होगा, अमोनिया, water और कार्बन डाइऑक्साइड को हम रिएक्ट कराएंगे तो वो क्या देगा, एन एच फोर का होल ट्वाइस सी ओ थ्री। ठीक है, फिर एन एच फोर के होल ट्वाइस सी ओ थ्री को दोबारा से हम water और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट कराएंगे तो वो हमें देगा two N H four H C O three. ठीक है, फिर N H C, N H four H C H C O three को हम एन ए सी एल के साथ रिएक्ट कराएंगे तो वो हमें देगा N A H C O three plus N H four C L. अब यहाँ पे क्या है, जो ये N H C O three है क्रिस्टल, क्रिस्टल सेपरेट्स हो जाता है, तो जिसके कारण क्या होता है, जब हम इसे गर्म करते हैं तो हमें क्या मिल जाता है, हमें सोडियम कार्बोनेट सीधा सीधा मिल जाता है। तो ये पूरा एक प्रोसेस है साल्वे प्रोसेस का, ये सारे स्टेप हमें करने पड़ते हैं। सबसे पहले हमें अमोनिया को water और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट कराना पड़ता है, जिसके कारण हमें फिर ये मिलता है। फिर इसके, फिर इसे हम जल के और इसके साथ कराते हैं तो हमें ये मिलता है। फिर उसके बाद फिर हम इसे एन ए सी एल के साथ कराते हैं तो हमें ये मिलता है, ये सेपरेट आउट हो जाता है। और जब, जब ये सेपरेट आउट हो जाता है, जब हम इसे गर्म करते हैं तो हमें N A two C O three मिल जाता है। और इस ये N A two C O three मिलता है तो एन एच थ्री रिकवर्ड अग, और अब हम N A two C O three के साथ अगर हम सी ए ओ एच को से रिएक्ट करा देंगे तो हमें वापस क्या मिल जाएगा, हमें दोबारा अमोनिया मिल जाएगा। ठीक है, अब इस प्रोसेस से हमने N A two C O three तो बना लिया, लेकिन हम के टू सी ओ थ्री नहीं बना सकते। वो इसलिए नहीं बना सकते क्योंकि जो, जो इसमें क्या हो रहा था, N H, N H C O three separate out हो रहा था, ठीक है। लेकिन के टू के एच सी ओ थ्री जब बनेगा रिएक्शन में, यहाँ पे N H C O three बना, यहाँ पे क्या बनेगा के एच सी ओ थ्री, तो वो क्या होता है, वो N H C O three के कंपैरिजन में सॉल्यूबल होता है, तो वो क्या होता है, घुल जाता है। ये तो क्रिस्टलाइन फॉर्म में मिल गया था, लेकिन वो क्या होता है, घुल जाता है, तो घुलने के कारण वो सेपरेट नहीं हो पाता। तो साल्वे प्रोसेस के थ्रू हम क्या कर सक-, क्या करते हैं, के टू सी, के, के टू सी ओ थ्री नहीं बना सकते। देखिए लिखा भी है यहाँ पे, because K S C O three is not separate out, K S C three is too soluble than N A H C O three. अब दूसरा जो वो है वो बनता है एन ए सी एल, जिसे हम क्या बोलते हैं, sodium chloride, most abundant source. इसका मोस्ट अबंडेंट सोर्स क्या है, सी वाटर। उसके बाद Alkali metals क्या देती है, एन ओ एच भी बनता है, जिसे हम सोडियम हाइड्रो, ये सारे हमारे केमिकल वो है और जो हमारी आम जिंदगी में या फिर हमारे रोज़ के उसमें हमें बहुत यूजेबल हैं ये चीज़ें। एन ओ एच कास्टिक सोडा, इसे हम क्या बोलते हैं, कास्टिक सोडा भी बोलते हैं, बहुत स्ट्रॉन्ग होता है, बहुत। This is prepared in Castarier Kellner cell. ये किस में प्रिपेयर होता है, कैस्टीरियर केलनर सेल में, ठीक है। ये याद रखिए क्योंकि क्वेश्चन बन सकता है कि भाई कास्टिक सोडा कहाँ प्रिपेयर किया जाता है। उसके बाद देखिए फिर कौन सा है, सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। ये क्या है, ये देखिए आप ही देख लीजिए। सबसे पहले हमने क्या पढ़ा, N A two C O three, ठीक है, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है सोडियम कार्बोनेट। फिर उसके बाद हमने पढ़ा एन ए सी एल, जो हमें समुद्र वाटर से मिल जाता है, एन ए ओ एच। अब हम क्या पढ़ रहे हैं, N A H C O three, baking soda, जो कि किसके नाम से, बेकिंग सोडा के नाम से जाना जाता है। और ये किस कि कहाँ यूज़ होता है, ये होता है बेकरी में, इंडस्ट्री में यूज़ होता है, पेस्ट्रीज और केक बनाने के लिए। तो ये हमारे लिए बहुत उपयोगी है। N H C three is known as baking soda because on heating to generate bubbles of, ये बबल्स देता है सी ओ टू के, जिससे क्या होता है, मेक केक क्या होता है और पफ और मतलब और वैसे बन जाते हैं थोड़े पफी से। It is made by saturating a solution of N A two with C O two. यह बनाया जाता है किसके सॉल्यूशन से, N A two C, N A two C O three के साथ किसके, कार्बन डाइऑक्साइड को मिला के, ठीक है। तो आई होप सो आपको समझ आया होगा। हमने s block elements के ग्रुप वन के बारे में बातें की है, Alkali metals के बारे में बात की है, और हमने ये भी पढ़ा है इन्हें Alkali metals क्यों बोलते हैं, इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होता है, इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती है, ये दिखने में कैसी होती है, तो ये सिल्वरी वाइट होती है। और हमने ये भी पढ़ा कि फ्लेम जल हम जलाते हैं तो कौन सा एलिमेंट कौन से कलर फ्लेम देता है, कौन से कलर की फ्लेम देता है। हमने ये भी पढ़ा। हमने हाइड्रेशन, हाइड्रेटेड रेडियाई पढ़ी, आयोनिक मोबिलिटी पढ़ी, आयोनिक, अ, रेडियाई पढ़ी, हमने ये सारी चीज़ें पढ़ी है। तो आई होप सो आपको वीडियो समझ आ जानी चाहिए। बाकी अगर आपको वीडियो सही लगी हो, समझ आई हो, तो वीडियो को लाइक करें, चैनल सब्सक्राइब करें, क्योंकि अब।